Hello everyone, hope you all are fine. So today in this video we'll be talking about the purpose of studying rural marketing. So students, as you all know that हमारा नया सेशन स्टार्ट होने वाला है। तो कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी की जो हमारी बीकॉम सेकेंड ईयर की स्कीम है उसके अंदर हमारा थर्ड सेमेस्टर के अंदर एक सब्जेक्ट आता है जिसका नेम है Rural Marketing. तो बच्चे Rural Marketing सब्जेक्ट आपके करिकुलम में क्यों इंक्लूड किया गया है, उसका क्या पर्पस है, आपको क्या बेनिफिट मिलेंगे इस सब्जेक्ट को स्टडी करके, उसके अलावा क्या-क्या कंटेंट्स हैं हमारे बीकॉम सेकेंड ईयर के सब्जेक्ट के अंदर एंड हमें कौन सी बुक्स रेफ़र करनी है इस सब्जेक्ट को प्रिपेयर करने के लिए, इस वीडियो लेक्चर के अंदर हम ये सब चीज़ें कवर अप करेंगे। So without wasting much time, हम जो हमारा मेन आज का टॉपिक है that is कि पर्पस क्या है Rural Marketing को स्टडी करने का, वो स्टार्ट लेते हैं। तो बच्चे अगर हम बात करें Rural Marketing की, तो Rural Marketing जो सब्जेक्ट है इसकी जो बेसिक टर्मिनोलॉजी है that is Rural Marketing. Rural Marketing होता क्या है? तो जो Rural Marketing है बच्चे एक प्रोसेस है, ठीक है। इसके अंदर हम करते क्या है कि जो भी रूरल आप कह लीजिए कस्टमर्स हैं उनकी नीड्स एंड वांट्स को सेटिस्फाई किया जाता है। उनके नीड्स एंड वांट्स को सेटिस्फाई कैसे करेंगे? उन तक डिज़ायर्ड प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज को पहुंचाकर। हमें मालूम है कि जो उनके goods and we all know that कि इंडिया के अंदर जो मैक्सिमम पॉपुलेशन है वो रूरल एरिया से बिलोंग करती है। तो इसलिए ये जो मार्केट है, जो Rural Market, मार्केट है, ये आप कह लीजिए एक उभरता हुआ, अ, मार्केट है। हमें मालूम है कि बहुत सारे जो मार्केटियर होते हैं वो अर्बन मार्केट के अंदर तो अवेलेबल होते ही होते हैं, बट अगर हम बात करें रूरल मार्केट की तो रूरल मार्केट के अंदर भी आप कह लीजिए बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल हैं। तो आप उस मार्केट के अंदर जाकर उन अपॉर्चुनिटीज़ को क्या कर सकते हैं, अवेल कर सकते हैं। तो Rural Marketing होती क्या है? Rural Marketing के अंदर रूरल एरिया के लोगों के लिए गुड्स एंड सर्विसेज को बनाना, डेवलप करना, उनका प्राइस, उनका प्राइस डिसाइड करना कि क्या दाम रखे जाने चाहिए, उन प्रोडक्ट्स को रूरल एरिया के अंदर किस तरीके से प्रमोट करना है ताकि आपकी मैक्सिमम जो सेल्स टारगेट है आप उसको अचीव कर सकें। उसके अलावा आपका प्रॉफिट मोटिव तो अचीव हो, साथ ही साथ रूरल एरिया के अंदर डिस्ट्रीब्यूशन पैटर्न क्या रहना चाहिए। हमें मालूम है कि इंडिया के अंदर दूर दराज तक गांव लोकेटेड हैं, बहुत दूर दराज तक लोग रहते हैं, ठीक है, तो वहाँ तक अपना डिस्ट्रीब्यूशन पहुँचाना, ये सब कुछ हम Rural Marketing के अंदर पढ़ते हैं।
हमें मालूम है कि मैक्सिमम से मैक्सिमम जितने भी मार्केटियर्स इंडिया के अंदर अवेलेबल हैं, सबका निशाना क्या होता है कि अर्बन मार्केट के अंदर प्रोडक्ट्स को सेल आउट किया जाए। बट अगर बात करें रूरल एरियाज़ की तो ये एक आप कह लीजिए एक निच मार्केट की तरह है, एक बहुत ज़्यादा प्रॉफिटेबल मार्केट अगर साबित हो सकता है, अगर आप उस मार्केट के अंदर जो भी नीड्स हैं उनको अच्छे से समझ लें कि वहाँ पर लोगों की क्या नीड्स हैं, लोगों की क्या वांट्स हैं, और उस नीड्स एंड वांट्स के अकॉर्डिंगली अपने प्रोडक्ट्स को बनाएँ, अपनी सर्विसेज को बनाएँ, उनका दाम उनके हिसाब से रखें और उन तक जो भी आप कह लीजिए जल्द से जल्द मतलब प्रोडक्ट को पहुंचाएँ, उनकी नीड्स को सेटिस्फाई करें, ठीक है। मैक्सिमम आप कह लीजिए मैक्सिमम से मैक्सिमम लोगों की रीच तक उस प्रोडक्ट को लेकर जाएँ, तो आप कभी भी लॉस में नहीं जाएँगे Rural Market के अंदर। तो Rural Marketing के अंदर हम यही सब चीज़ों के बारे में क्या करते हैं, स्टडी करते हैं। सो स्टूडेंट्स, जो टुडे जो रूरल मार्केट है वो फास्टर स्पीड के ऊपर ग्रो कर रही है। इसके अंदर बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ इंक्रीज़ होती जा रही हैं जो कि आप, जो कि बेनिफिशियल हो सकती हैं किसी भी बिजनेस यूनिट के लिए, जो भी लोग रूरल एरियाज़ के अंदर रिसाइड करते हैं, क्योंकि इससे क्या होगा, उनके लिए भी रोज़गार के अवसर अराइज होंगे, रोज़गार के अवसर उत्पन्न होंगे, ठीक है। और जो लोग अर्बन एरिया में रिसाइड करते हैं उनके लिए भी फ़ायदे का सौदा है, वो रूरल एरिया के अंदर जाकर नए नए बिजनेसेस को इस्टेब्लिश कर सकते हैं। और अगर मैं ओवरऑल बात की करूँ तो पूरे के पूरे जो हमारा नेशन है, ठीक है, पूरा देश है, उसी को फ़ायदा, पूरी इकोनॉमी को फ़ायदा है, क्योंकि अर्बन एरियाज़ तो ग्रो करते ही जा रहे हैं, बहुत समय से लोग अर्बन एरियाज़ में ही काम कर रहे हैं, बट रूरल एरिया के अंदर भी अगर कामकाज बढ़ेगा तो वहाँ की भी डेवलपमेंट होगी, वहाँ की भी इकोनॉमिक कंडीशंस में सुधार होगा, जिसकी वजह से पूरे के पूरे देश में जो अन आप कह लीजिए अनबैलेंस्ड डेवलपमेंट हो रही थी, वो बैलेंस्ड डेवलपमेंट में क्या हो जाएगी, कन्वर्ट हो जाएगी, बैलेंस इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो जाएगा। दोनों एरियाज़ में कोई फ़र्क ही नहीं होगा। पहले लोग क्यों जाते, माइग्रेट करते थे अर्बन एरियाज़ में, क्योंकि वहाँ बेटर अपॉर्चुनिटीज़ उन्हें लगती थी, तो फिर लोग माइग्रेट ही नहीं करेंगे। जहाँ रह रहे हैं अगर उन्हें वहीं पर सारी सुख सुविधाएँ मिलनी शुरू हो गई तो वो क्यों अर्बन एरियाज़ में क्या करेंगे, माइग्रेट करेंगे। तो बच्चे इस जो सब्जेक्ट को लाने का यही मकसद था कि आपको रूरल इकोनॉमी के बारे में पता लग सके, आप रूरल एरिया के अंदर अपने सक्सेसफुल बिजनेसेस को किस प्रकार से इस्टेब्लिश कर सकते हैं, इस सब्जेक्ट के थ्रू आपको पता लग जाएगा। सो that आने वाले समय में बहुत नए नए एंटरप्रेन्योर्स रूरल एरिया के अंदर भी क्या करें, मूव करें और वहाँ की इकोनॉमी को भी क्या करें, बूस्ट अप करें, वहाँ की इकोनॉमी को भी डेवलप करें।
तो यूनिवर्सिटी ने ये सब्जेक्ट इसीलिए लॉन्च किया है कि जो हमारे अनटच्ड एरियाज़ हैं, ठीक है, उनकी तरफ भी लोगों का ध्यान जाए, ठीक है, लोग इन अपॉर्चुनिटीज़ की तरफ अट्रैक्ट होएं और इससे लोगों का भला हो। और स्टूडेंट्स बहुत सारे रीजंस हैं जो हमारी जो रूरल इकोनॉमी है वो ग्रो कर रही है। क्यों ग्रो कर रही है? एक तो पॉपुलेशन ग्रोथ, वैसे तो नो डाउट हम कहते हैं कि बहुत इंडिया की पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो रही है, बट इंक्रीज़ हो रही है, हमारे रिसोर्सेज डिप्लीट हो रहे हैं, ये तो नुकसान की बात है, बट फ़ायदे का सौदा भी है, क्योंकि फ़ायदा क्या होगा, नए नए बिजनेसेस आएंगे, नए नए अपॉर्चुनिटीज़ भी पॉपुलेशन लेकर आती है। और एग्रीकल्चर जो प्रॉस्पेरिटी है उसकी वजह से we all know that कि रूरल एरिया के अंदर एग्रेरियन प्रॉस्पेरिटी है। मैक्सिमम लोग क्या करते हैं, एग्रीकल्चर के साथ ही जुड़े हुए हैं। अब फार्मिंग के अंदर नई नई टेक्निक्स आ रही हैं, लोगों को नई टेक्निक्स के बारे में पता लग रहा है, तो वो जो ट्रेडिशनल फार्मिंग थी वो मॉडर्न फार्मिंग की तरफ शिफ्ट कर रहे हैं, जिसकी वजह से जो लार्ज नंबर ऑफ विलेजर्स हैं वो भी हमारी एफएमसीजी कंपनी के क्या बनते जा रहे हैं, कंज्यूमर्स बनते जा रहे हैं। उनको भी वो सब सामान चाहिए जिनसे वो अपने, आप कह लीजिए, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को क्या कर सकते हैं, इंक्रीज़ कर सकते हैं। तो अगर आपका अर्बन एरिया में भी नो डाउट बिजनेस है तो आप उस बिज़नेस को, उस बिज़नेस का दायरा बढ़ा सकते हैं, उस बिज़नेस, उस बिज़नेस को विलेजेस तक लेकर जा सकते हैं, उस बिज़नेस को आप रूरल एरिया तक लेकर जा सकते हैं। हमारी जो सरकार है वो भी बहुत ज़्यादा रूरल डेवलपमेंट प्रोग्राम्स लॉन्च कर रही है और वो रूरल डेवलपमेंट प्रोग्राम से रूरल एरिया के लोगों को, आप कह लीजिए, रूरल एरिया के लोगों की डेवलपमेंट करनी है, रूरल एरिया के लोगों को आगे तक लेकर आना है। तो ये कुछ एक पॉइंट्स हैं। और उसके अलावा वहाँ का लिटरेसी रेट इम्प्रूव होता जा रहा है, रूरल एरिया के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर भी बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ होता जा रहा है, रोड्स की कनेक्टिविटी होती जा रही है, रोड्स अच्छे अच्छे रोड्स बनने स्टार्ट हो गए हैं, जिसकी वजह से आगे जो डिस्ट्रीब्यूशन को लेकर दिक्कतें आती थी अब वो दिक्कतें धीरे धीरे कम होती जा रही हैं। मैं पूरी तरह से नहीं कहूँगी कि पूरी तरह से कम हो चुकी हैं, बट हाँ धीरे धीरे वो चीज़ें क्या होती जा रही हैं, कम होती जा रही हैं। तो ये सब आप कह लीजिए कि पॉजिटिव साइंस हैं, ठीक है, आपके लिए कि अगर if you want कि आप रूरल एरिया जो रूरल मार्केट है उसको भी कैप्चर करना चाहते हैं तो ये पॉजिटिव साइंस हैं एंड इन पॉजिटिव साइंस को देखते हुए आपको रूरल एरिया के अंदर ज़रूर मूव करना चाहिए।
तो हमारी यूनिवर्सिटी ने इसीलिए ये सब्जेक्ट डाला कि आपका एक माइंडसेट प्रिपेयर हो रूरल एरिया के लिए, सो that आने वाले समय में हम ज़्यादा से ज़्यादा लोग एंटरप्रेन्योर्स देखें कि वो रूरल एरिया में जा रहे हैं और वहाँ के लोगों की डेवलपमेंट कर रहे हैं। तो स्टूडेंट्स, क्या पर्पज़ है इस सब्जेक्ट को स्टडी करने का? देखिए, तो इस सब्जेक्ट के थ्रू बच्चों को नॉलेज मिलेगी। किस किस चीज़ की नॉलेज मिलेगी? Students will get to know about the rural marketing, उसके क्या क्या नेचर है, उसकी क्या करेक्टरिस्टिक्स हैं, ठीक है, क्या opportunities and challenges rural market जो इंडिया के अंदर Rural Market है उसके अंदर फेस करने पड़ सकते हैं, ठीक है। आपको ये सब्जेक्ट पढ़ के इन सब चीज़ों की जानकारी मिलेगी। आपको Rural Marketing के अंदर जो भी फैक्टर्स हैं, एनवायरमेंटल फैक्टर्स जो जो इफ़ेक्ट करते हैं, जैसे हो गया social, culture, environment, economic, demographic, technological and other environmental factors जो Rural Marketing को क्या करते हैं, इफ़ेक्ट करते हैं, उनके बारे में आपको जानकारी मिलेगी। उसके अलावा रूरल कस्टमर बिहेवियर के बारे में आपको जानकारी मिलेगी। Rural Market को आपको किस प्रकार से सेगमेंट करना चाहिए, उन चीज़ों के बारे में you will get to know about. After that Rural Marketing के अंदर आपको अपना जो Rural Marketing मिक्स है, जो प्रोडक्ट मिक्स है, वो किस प्रकार से बनाना चाहिए, क्या प्राइसिंग रखनी चाहिए, क्या डिस्ट्रीब्यूशन चैनल आपको यूज़ करना चाहिए, उसके अलावा आपका प्रोडक्ट मिक्स कैसा होगा, ठीक है, प्राइसिंग होगी, प्लेसिंग होगी, तो ये सब चीज़ें को आपको किस तरह से डिज़ाइन करना चाहिए, आप इस कोर्स को जब पढ़ेंगे तो आपको उन सब चीज़ों की जानकारी मिलेगी, ठीक है। उसके अलावा अगर आपको पर्सनल सेलिंग के आ, आपको पर्सनल सेलिंग अगर करनी है तो पर्सनल सेलिंग के लिए क्या-क्या प्लानिंग आपको चाहिए, ठीक है, कैसे आपको उनको ऑर्गेनाइज करना है पर्सनल सेलिंग को, क्या-क्या नई-नई इनोवेशंस लेकर आनी है। उसके अलावा आपको अगर ई कॉमर्स टूल्स यूज़ करने हैं Rural Marketing के अंदर तो आप किस तरीके से करेंगे, ठीक है, और किस प्रकार के डिस्ट्रीब्यूशन चैनल्स का इस्तेमाल किया जाएगा ताकि मैक्सिमम से मैक्सिमम रीच तक आपका प्रोडक्ट पहुँच सके। तो ये कुछ एक स्टूडेंट्स पर्पसेस थे जो कोर्स आउटकम्स हैं। That means आप जब इस सब्जेक्ट को स्टडी करेंगे तो ये सब्जेक्ट को स्टडी करने के बाद आपको क्या फ़ायदा मिलेगा, आपकी जो नॉलेज का लेवल है वो कितना बढ़ेगा, आप किस प्रकार से सोच पाएंगे, आपको क्या फ़ायदे मिलेंगे। तो ये सारे के सारे आउटकम्स हैं Rural Marketing को स्टडी करके आपको मिलेंगे। उसके बाद अगर स्टूडेंट्स मैं बात करूँ यूनिवर्सिटी के सिलेबस की, जो उन्होंने हमारा बीकॉम सेकेंड ईयर के अंदर थर्ड सेमेस्टर के स्टूडेंट्स के लिए प्रिपेयर किया है, तो सबसे पहले बात की जाए तो हमारा जो कोर्स है that is Rural Marketing, इसका जो कोड है, सब्जेक्ट कोड है that is B C three zero six. और इसके अंदर बच्चे आप क्या-क्या टॉपिक स्टडी करेंगे वो है Rural Marketing, इसका meaning, nature, characteristics, opportunities and challenges जो आप Rural Market के अंदर फेस करेंगे। उसके बाद वो ही हैं सारे के सारे आपके इन्वायरमेंटल फैक्टर्स जो इफ़ेक्ट कर सकते हैं आपको। स्ट्रैटेजीज़ आपको क्या Rural Marketing के अंदर यूज़ करनी चाहिए, Rural Marketing mix कैसा होना चाहिए, डिफरेंस क्या है रूरल और अर्बन मार्केट में, क्या-क्या फ़र्क है, ताकि आपको पता लग सके और उसके अकॉर्डिंगली ही आप रूरल मार्केट को अर्बन मार्केट के कंपैरिजन में किस तरह से उभार सकते हैं, वो सब चीज़ों के बारे में आपको पता लग जाएगा। क्या-क्या प्रॉब्लम्स आप फेस कर सकते हैं while you are entering the Rural Marketing, क्या-क्या स्ट्रैटेजीज Rural Marketing के लिए आप फॉलो करेंगे। उसके अलावा आप क्या डिस्ट्रीब्यूशन चैनल्स को यूज़ करेंगे, नॉन ड्यूरेबल प्रोडक्ट्स की मार्केटिंग कैसे करेंगे, ड्यूरेबल्स की कैसे करेंगे, पर्सनल सेलिंग कैस क्या रोल प्ले करती है Rural Marketing के अंदर, आप क्या-क्या इनोवेशंस लेकर आ सकते हैं Rural Market के अंदर, और ई कॉमर्स का किस तरह से इंक्लूजन हो सकता है Rural Marketing के अंदर, आप उन सब चीज़ों के बारे में भी आप उन सब चीज़ों के बारे में भी जानकारी हासिल कर पाएँगे जब आप इस कोर्स को स्टडी करेंगे। उसके अलावा बच्चे अगर मैं बात करूँ, ये स्लाइड से पहले मैं आपको ये वाली स्लाइड दिखाना चाहूँगी। इसके अंदर जो हम आपको बुक रेफ़र करने के लिए बोल रहे हैं, ठीक है, एक बेस बुक बच्चे आप रेफ़र करेंगे सब्जेक्ट को प्रिपेयर करने के लिए, जिसके अंदर आपका के यू के यूनिवर्सिटी का सारा सिलेबस इंक्लूडेड है, that is Rural Marketing book by V K publications. बच्चे वी के पब्लिकेशंस ने आपके लिए एक बुक रेडी की है जिसके अंदर आपका कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी का सारा सिलेबस इंक्लूडेड है। आप इसको बेस बुक की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं, बट इसके अलावा अगर आपको और एक्स्ट्रा मैटर चाहिए, आपको और ज़्यादा नॉलेज गेन करनी है Rural Marketing की, तो आप इसके अलावा एक्स्ट्रा बुक्स को भी रेफ़र कर सकते हैं, आप इंटरनेट को रेफ़र कर सकते हैं, जर्नल्स को रेफ़र कर सकते हैं। तो बच्चे जो बेस बुक है आपकी वो है Rural Marketing by V K publication. Publication house का नेम है वी के पब्लिकेशन और जो राइटर्स हैं बच्चे वो है अशोक जैन और वरुण जैन। ये जो बुक है आपकी इंग्लिश और हिंदी मीडियम दोनों में अवेलेबल है। उसके अलावा बच्चे आपके जो कंटेंट्स हैं, आपके टेन चैप्टर्स हैं जो सिलेबस के अकॉर्डिंगली क्या हैं, इक्वली बाइफर्केटेड हैं। तो ये कोर्स आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होगा, ठीक है। आपको Rural Marketing के बारे में अच्छी अवेयरनेस आप गेन कर सकते हैं अगर आप इसको सिंसियरली स्टडी करते हैं।
तो students, I hope you all must be clear with the purpose of studying rural marketing. तो इस वीडियो को देखकर आपके जो भी सिलेबस, बुक्स के रिगार्डिंग जो भी डाउट्स होंगे, आई थिंक वो क्लियर हो जाएंगे। So that's all for this video. Thank you everyone and have a great day ahead.